माई शार्दा मंदिर में माई की रसोई संचालित की जारी है जहां भक्तों को निशुल्क भोजन करवाया जाता है यहां भक्तों के ठहरने की विवस्था भी निशुल्क की जारी है माई शार्दा की पावन नगरी मैयर में श्रीवुरु कार्शिन सेवा संस्थान दौरा नवरातरी माई शार्दा मंदिर में आने वाले भक्तों के लिए पंडित धीरज महराज की देखरेख में माई की रसोई से सेवा कारे लगातार जारी है यह माई शार्दा को अर्पित भोजन प्रसाद भक्तों को निशुल्क परोसा जाता है तो वहीं पूर्फ बुकिंग एवं उपलप्ता के आधार पर रुखने हेतु कमरोग की भी निशुल्क वेवस्था की जाती है माई की रसोई में आने वाले भक्तों के अनुसार उनका अनुभव अलोकिक होता है माई की रसोई के संचालक पंडे धिरज पांडे के अनुसार महियर में आने वाले प्रत्यक भक्तों को भोजन एवं रुखने की दिक्कत ना हो इसी प्रेड़ना के साथ वे सेवा में जुटे हुए है स्रीकुरू काश्री महासारदा सेवा संस्तान महियर के इंतरगर ये माई की रसोई एक जनवरी 2021 से सुलगात इसकी हुई है यहाँ पर आए हुए समसर यात्रियों को बारा बज़े दिन से लेके बारा बज़े रात तक निसल को भोजन पूरा भोजन यहाँ पर निसल गुर रूब करता है और उसके रुकने की शुझा देते हैं जो पूर्टा निसल के इस हमाँ जूसा के तरह से यात्रियों को रुकने की बिश्था और भोजन की बिशल्टा से लाना ले जाना रोबे में तुम तो पहली बार यहां आए हैं और कल पता चला यहां के बारे में तो हम लोग आए हैं यहां का प्रसाद ग्रहन की है और इतना अच्छा प्रसाद लगा बहर पे तनी शुर्ख भोजन इससे बेडिया वेवस्था और कहा होगी साब सफाई हाई जिनिक खर्चिच का ख में वेवस्था है जैसा कि हम लोग पुरे फड़ी वाड़े के साथ पहली वाड़े हां माई का दर्शन के लिए थे कल वहां धुला के पास पते चला कि माई की रशो यहां चलती है जो सब दीने तीन सो पैसट दिन ही खिला यहां तो मैं ने खल भी है प्रसाद यहां ग्रह आप देख रहे हैं डखल न्यूर